jay mata di दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में jay mata di जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, हिंदू धर्म में नवरात्रि का बहुत अधिक महत्व होता है। नवरात्रि के नौ दिनों में माता की आराधना के साथ साथ लोग व्रत और उपवास भी रखते हैं। नौ दिनों में माँ के दुर्गा के नौ स्वरूपों की अलग अलग पूजा की जाती है और दिन के हिसाब से प्रत्येक दिन माता को अलग अलग प्रकार के भोग भी लगाए जाते हैं। दिन के अनुसार भोग लगाने से माता सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करती है और समस्त मनोकामना को भी पूरा करती है। आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि नवरात्रि के नौ दिनों में किस दिन देवी को कौन सा भोग लगाना चाहिए और उससे कौन सी समस्या का समाधान होगा और क्या लाभ मिलता है। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए और अगर अभी तक gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, नवरात्र का पहला दिन माँ शैलपुत्री का हो। इस दिन माँ शैलपुत्री की पूजा के दौरान आपको माँ शैलपुत्री को गाय के घी का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ आरोग्य होने का वरदान देती है तथा सभी व्याधियां दूर होकर शरीर को निरोगी होने का आशीर्वाद मिलता है। नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। माँ ब्रह्मचारिणी को इस दिन शक्कर, मिश्री या पंचामृत का भोग लगाना चाहिए। इससे माँ प्रसन्न होकर दीर्घायु होने का वरदान देती है। नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। इस दिन माँ चंद्रघंटा को दूध व दूध से बने मिठाई या खीर का भोग लगाना चाहिए। भोग लगाने के बाद इस प्रसाद को ब्राह्मण को दान करना शुभ होता है। इससे दुखों से मुक्ति मिलती है और परम आनंद की प्राप्ति होती है। नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा होती है। इस दिन माँ कुष्मांडे को मालपुए का भोग लगाना चाहिए और मालपुए को किसी ब्राह्मण को दान करना चाहिए। ऐसा करने से बुद्धि का विकास होने के साथ साथ निर्णय शक्ति बढ़ती है और परिवार में सुख शांति का वास होता है। नवरात्रि के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। इस दिन माँ को केले का भोग लगाना उत्तम माना गया है। इससे मानसिक शांति की प्राप्ति होती है। नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। इस दिन माता को शहद का भोग लगाना चाहिए। शहद का भोग लगाने से मनुष्य का आकर्षण शक्ति में वृद्धि होता है और धन वैभव की भी प्राप्ति होती है। नवरात्रि के सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा होती है। माँ कालरात्रि के पूजे में माँ को गुड़ का भोग लगाना चाहिए। इससे गरीबी दूर होती है और शोक का नाश होता है। नवरात्रि के आठवें दिन माँ महागौरी की पूजा की जाती है। इस दिन माँ को नारियल का भोग लगाने से संतान संबंधी परेशानियों से छुटकारा मिलता है और माता सुख समृद्धि का आशीर्वाद भी देती है। नवरात्रि के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री को समर्पित है। इस दिन माता को अनाज का भोग लगाया जाता है। इस दिन हलवा, पूरी, चना, खीर आदि का भोग लगाना उत्तम माना जाता है।
इससे मृत्यु भय से राहत मिलती है, साथ ही अनहोनी होने की घटना से भी बचाव होता है। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए।